जय माता दी दोस्तों, इस साल मकर संक्रांति का पर्व 15 जनवरी को मनाया जा रहा है। मकर संक्रांति के दिन सूर्य मकर राशि में प्रवेश करते हैं। मकर संक्रांति से ही ऋतु में परिवर्तन होने लगता है। मकर संक्रांति के ही दिन सूर्य उत्तरायण होता है। इस दिन दान दक्षिणा का विशेष महत्व होता है। इस दिन देश भर में पतंगे भी उड़ाई जाती हैं। कहीं कहीं तो इस दिन पतंगे उड़ाने की बड़ी बड़ी प्रतियोगिताएं भी आयोजित की जाती हैं। इस पर हमारे मन में कई बार भी ये सवाल आया होगा कि आखिर इसी दिन ही क्यों पतंगे उड़ाई जाती हैं। तो चलिए दोस्तों, जानते हैं कि आखिर इसी दिन क्यों पतंगे उड़ाई जाती हैं। तो दोस्तों, ये जानने से पहले अगर आपको ऐसी ही हिंदू धर्म से जुड़ी बातें जाननी हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा और अगर ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक एंड शेयर करना ना भूलें। तो दोस्तों, मकर संक्रांति के दिन पूरे देश में पतंगें उड़ाई जाती हैं, इसलिए इस दिन को पतंगों का त्योहार भी कहा जाता है। संक्रांति पर पतंग उड़ाने का धार्मिक और वैज्ञानिक महत्व है। जी हाँ दोस्तों, आज हम अपनी इस वीडियो में आपको वैज्ञानिक महत्व भी बताने जा रहे हैं। तमिल रामायण के अनुसार पतंग उड़ाने की परंपरा भगवान श्री राम ने शुरू की थी। मकर संक्रांति के दिन भगवान श्री राम ने जो पतंग उड़ाई थी वो इंद्रलोक तक पहुंच गई थी। यही वजह है कि इस दिन पतंग उड़ाई जाती है। तो दोस्तों, पतंग को खुशी, आज़ादी और शुभता का संकेत भी माना जाता है। मकर संक्रांति के दिन पतंग उड़ाकर एक दूसरे को खुशी का संदेश दिया जाता है। तो दोस्तों, आइए अब जानते हैं इसके पीछे का वैज्ञानिक कारण क्या है। तो वैज्ञानिक दृष्टि से अगर इस बात को देखा जाए तो मकर संक्रांति के दिन सूर्य की किरणें शरीर के लिए अमृत का समान होती हैं। इससे भिन्न तरह के रोग दूर होते हैं। तो दोस्तों, यह भी माना जाता है कि मकर संक्रांति के दिन पतंग उड़ाने पर आप सूर्य की किरणों को अधिक मात्रा में ग्रहण करते हैं और शरीर में ऊर्जा आती है, विटामिन डी की कमी पूरी हो जाती है। वैज्ञानिक रूप से देखा जाए तो 22 दिसंबर के दोपहर से ही सूर्यदेव ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न पर होते हैं। इस दिन से ठंड बहुत तेजी से बढ़नी शुरू हो जाती है और मकर संक्रांति तक ठंड काफी जबरदस्त रहती है। 14 या 15 फरवरी को सूर्य धनु राशि से निकलकर मकर राशि में प्रवेश करते हैं। मकर में प्रवेश करने के कारण इस दिन को मकर संक्रांति कहा जाता है और इस दिन के बाद से ही सूर्य उत्तर दिशा की ओर यानी मिथुन राशि की ओर गमन करने लगते हैं। इस कारण मकर संक्रांति के दिन उत्तरायण शुरू हो जाता है। उत्तरायण शुरू होने के कारण ही ठंड का प्रभाव धीरे-धीरे कम होने लगता है। क्योंकि मकर संक्रांति उत्तरायण का पहला दिन है, तो इसी कारण हमारे शरीर को विटामिन डी और सभी रोगों से मुक्त होने की ज़रूरत है और इसी कारण हम पतंग उड़ाते हैं। इसीलिए हिंदू धर्म में मकर संक्रांति के ही दिन पतंग उड़ाने की परंपरा शुरू की गई थी।